ब्लड लाइन रूल्स में क्या क्या हो सकता है वो आज हमने देख लिया। यही रहा तो कोडी कुछ भी कर ले, वो Roman Reigns को रसलमेनिया में नहीं हरा पाएंगे अगर रॉक को रोका नहीं गया तो। रॉक को अगर कोई रोक सकता है तो इनके अलावा और कोई नहीं है।
तो
तो हे गाइस, welcome है आप लोगों का आज के इस वीडियो में। जानेंगे रसलमेनिया से पहले हुए आज के मंडे नाइट रॉ में ये क्या धमाका हुआ है। तो मंडे नाइट रॉ की स्टार्टिंग में द फाइनल बॉस रॉक के एक और कमाल के हिस्टोरिकल एंट्रेंस के साथ देखने को मिलता है। रिंग में आने के बाद रॉक कहते हैं कि मैंने उसे पूरी तरह से लहू लुहान कर दिया उस लड़के को। The rock ने अपने हाथ लिए और उसके सर के ऊपर से लगाया और पूरी तरह से उसका सर खोल दिया। खून था रॉक के हाथों में, जैसा वादा किया था the rock ने उसका खून लिया और उस बेल्ट पर पोछा। अब केवल एक चीज की कमी है और वो है मामा रोड्स के आंसू। The rock जो कहता है वो करता है। उसने Cody Rhodes के कानों में कहा शो की शुरुआत में ही कि मैं आज तुम्हें लहू लुहान करूंगा। रॉक ने वही किया और सारे कोडी क्राई बेबीज पसंद नहीं किया उन्होंने जो उन्होंने देखा। तो इसके बाद गाइस रॉक एक वीडियो शो करते हैं टाइटल ट्रोन स्क्रीन पे। ये वीडियो सोशल मीडिया का रिएक्शन था ऑफ लिटिल किड्स, जहां वो रो रहे थे कोडी को रॉक से पिटता देख। Now rock कहते हैं जब मैंने छोटे बच्चों को रोते हुए देखा तो मेरा दिल टूट गया, क्योंकि मैं भी एक फादर हूं और मेरे भी तीन बच्चे हैं। लेकिन जो हुआ उसके बाद सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को लेके टीवी के सामने रखे, क्योंकि अंकल रॉक सच कहेगा कुछ मोमेंट होते हैं लाइफ में जब लोग टांग कराते हैं दूसरे के मामले में, वो बकवास कर रहे होते हैं और कोडी ने वही किया तो आपको उन्हें पीटना पड़ता है। इसके बाद गाइस रॉक कहते हैं कि मैं अकेला यहाँ नहीं आया हूं।
है।
तभी guys tribal chief Roman Reigns का म्यूजिक हिट होता है। सबसे पहले अपने भाई से गले मिलते हुए ब्लड लाइन ज्वाइन करती है रिंग में The Rock को। इसके बाद Roman Reigns ब्रुकलिन की क्राउड से कहते हैं कि एक्नॉलेज मी, अगर आप देख रहे हो जो मेरी डॉक्यूमेंट्री रिलीज हुई है, आप मेरी हुडी अगर देखोगे तो उस पर लिखा है फैमिली एबव ऑल, यानी फैमिली सबसे ऊपर रहता है। रॉक को मैंने किसी वजह से नहीं बुलाया, मैंने उसे इसलिए बुलाया ताकि वो एक्नॉलेज कर सके हमारी फैमिली को। क्राउड गाइस बड़ी स्मार्ट है। रोमन ने फैमिली की बात करी तो वो डिमांड करने लगते हैं जे उसो की चैंट करने लगते हैं ईट ईट की, तो रोमन कहते हैं नो ईट, अगर आप दोबारा कहोगे तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा। मैं अपने भाई The Rock को thanks कहना चाहूंगा। अगर सीधी बात करें तो ये सबसे आसान रसलमेनिया है मेरे लाइफ का, एक टैग टीम मैच, ताकि पता चले क्या शर्त होने वाली है अगली रात रसलमेनिया में, क्या बकवास है। हम दोनों धज्जियां उड़ाएंगे उनकी और होगा ब्लड लाइन रूल्स नाइट टू पर। और इसलिए मैं वापस से कहना चाहूंगा मेरे ऊस The Rock को thanks जो उसने कोडी के साथ किया अपने फैमिली के लिए, जो एक फाइनल बॉस को करना चाहिए। जब द ब्लड लाइन फिर से कूल बना रहा था रेसलिंग को तो कोडी ने देखा क्या कर रहा है ट्राइबल चीफ। उसने कहा अरे यार मुझे करना है ये, मुझे जाना है वहां पर, उस टॉप ऑफ द माउंटेन पर जाने के लायक नहीं हो तुम। फाइनल बॉस तुम्हें सह नहीं सकता, ब्लड लाइन तुम्हें सह नहीं सकता, ये हमारा जगह है और हम ही रहेंगे टॉप ऑफ द माउंटेन पर, क्योंकि हम चलाते हैं WWE को। मुंह बंद रख अपना। यहाँ गाइस Seth Rollins की एंट्री हो चुकी थी क्राउड के बीच से। अगर तुम दोनों बेवकूफ को ऐसा लग रहा है कि मैं उस रिंग के बीचों बीच आऊंगा ना लास्ट वीक जो तूने कोडी के साथ किया, तुझे क्या लगता है कि तू मुझे भी अपनी जाल में फंसा लेगा? तूने अपनी सारी लिमिट क्रॉस कर दी है रॉक। मैं आज कुछ सुनने वाला नहीं, मैं तैयार हूं लड़ने के लिए। मैं रसलमीनिया नहीं आज की बात कर रहा हूं, आज के मेन इवेंट के लिए मैं चैलेंज करता हूं द फाइनल बॉस रॉक को। रॉक अगर तुझमें हिम्मत है तो बोल हाँ। रॉक नहीं तो उसका कजन ट्राइबल चीफ भी चलेगा, हिम्मत तो आ गई होगी उसमें भी पिछले कुछ सालों में। तो सेट करो कौन लड़ेगा रियल चैंपियन से, किसमें है वो जिगरा। रॉक कहते हैं कि ए लफंगे अपना मुंह बंद रख, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे और सबसे डोमिनेंट चैंपियन को चैलेंज करने की। क्या तूने देखा नहीं रॉक ने क्या किया, तेरे उस पार्टनर को इतना मारा कि उसका ब्रेन डैमेज हो चुका है। आगे रॉक कहते हैं कि हमारे पास एक प्लान है, तो सोलो सिकोआ आगे आते हैं और वो कहते हैं कि ओए सेथ, ना ही ट्राइबल चीफ ना ही फाइनल बॉस, मैं लड़ूंगा तेरे से। तो सेथ कहते हैं कि पता चलता है कि सबसे ज्यादा हिम्मत तो सोलो सिकोआ के पास है, चलो लड़ लेंगे। तो गाइस मेन इवेंट के बारे में बात करने से पहले ये जान लेते हैं। तो रोमन रॉक से कहते हैं कि मेन इवेंट में सब कुछ संभाल लेना भाई, मैं चलता हूँ अब। तो रॉक कहते हैं कि कहाँ जाने का प्लान है, फिर रोमन कहते हैं कि स्पीच लिखनी है। इसके बाद पॉल हेमन इस चीज को कंफर्म करते हैं कि हॉल ऑफ फेम में ट्राइबल चीफ Roman Reigns उन्हें इंडक्ट करने वाले हैं। लिटरली गाइस ये सुन के मजा आ गया, लेकिन यहाँ सेथ मजे में नहीं है। जे उसो सामने आते हैं और वो कहते हैं कि उस फिक्र मत कर, मैं तेरे साथ हूँ। तो अब बात करते हैं हमारे रॉ के मेन इवेंट के बारे में। सबसे पहले हमें Seth Rollins की एंट्री देखने को मिलती है। तो अब सोलो के आने के बाद वो रिंग में जा रहे होते हैं, लेकिन Seth Rollins वेट नहीं कर सकते थे, वो अटैक कर देते हैं रिंग साइड ही बाय द सुसाइड ड्राइव. क्योंकि गाइस ये ब्लड लाइन रूल्स मैच था, ब्लड लाइन के मेंबर सोलो सिकोआ तो यहाँ कुछ नहीं कर रहे थे, लेकिन Seth Rollins इसका पूरा फायदा उठा रहे थे, वो सोलो सिकोआ को बहुत बुरी तरह से पीट रहे थे। अब Seth Rollins यहाँ स्टॉम्प कर देते हैं सोलो सिकोआ को, लेकिन हमारे चालाक सोलो सिकोआ पिन ना होना पड़े इसलिए वो रिंग से सरक लेते हैं। नाउ ब्लड लाइन रूल्स यहाँ स्टार्ट हो चुका था। जिमी उसो रिंग में आते हैं और वो सेथ को एक सुपर किक मारते हैं। गाइस तभी हमारे मेन इवेंट जे उसो का म्यूजिक हिट होता है। जे उसो आते हैं और वो पीटते हुए जिमी उसो को बैक स्टेज ले जाते हैं। जे जिमी को पीटते हुए बैक स्टेज जाते हैं और वो वापस आते हैं रॉक से पीटते हुए। जे उसो पे अटैक करने के बाद रॉक रिंग में पहुंच जाते हैं Seth Rollins पे अटैक करने के लिए, लेकिन तभी सेथ के फेस पे एक स्माइल आता है और यहाँ एंट्री होती है हमारे the American nightmare Cody Rhodes की। कोडी को देख रॉक पूरी तरह से घबरा जाते हैं। कोडी रिंग में आते हैं और रॉक की हड्डियां तोड़ना स्टार्ट कर देते हैं। कोडी और सेथ रॉक को घसीटते हुए कमेंट्री डेस्क पर ले जाते हैं एंड जैसे ही कोडी रॉक को रॉक बॉटम लगाने के लिए जा रहे थे कि पीछे से Roman Reigns अटैक करते हैं Cody Rhodes के ऊपर। Seth Rollins अटैक करने की कोशिश करते हैं Roman Reigns के ऊपर, लेकिन मार वही खाते हैं। रिंग में लाने के बाद Seth Rollins को सुपरमैन पंच और Cody Rhodes को एक स्पीयर लगता है। रोमन रॉक से कहते हैं कि बहुत हो गया भाई, अब चलते हैं, लेकिन रॉक ने कहा मैंने तो अभी तक अपना जलवा दिखाया ही नहीं। वो द अमेरिकन नाइटमेयर की कस्टम बेल्ट निकालते हैं और दोनों को पीटना स्टार्ट कर देते हैं। बहुत मारते हैं गाइस, साथ में रोमन को भी बेल्ट पास करते हैं उन्हें मारने के लिए। मैंने वो देखा रोमन उतने पावर के साथ नहीं मारे थे, लेकिन रॉक भाई क्या मार रहे थे वो, ऐसा लगा था अपनी पूरी पावर वो इस शॉट में लगा रहे हैं। कंप्लीटली डिस्ट्रॉय करके रख दिया इन दोनों ने सेथ और कोडी को। ये जो गाइस हमने आज देखा वो था ब्लड लाइन रूल्स का ट्रेलर। तो सोचो रसलमेनिया के नाइट टू में क्या कर सकती है ब्लड लाइन। रोमन अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर ले, इसके लिए ब्लड लाइन और रॉक वो हर एक चीज करेंगे जो उन्हें अच्छा लगेगा। अब यहाँ से गाइस ये कंफर्म समझना कि रॉक को रोकने के लिए स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन जरूर आएंगे और यार उन्हें आना ही पड़ेगा, वरना रॉक किसी भी कीमत पे कोडी को जीतने नहीं देंगे Roman Reigns से और ना ही उनकी स्टोरी फिनिश करने के लिए देंगे उन्हें। तो गाइस आप क्या चाहते हो कि स्टोन कोल्ड को आना चाहिए और उन्हें रॉक को रोकना चाहिए? यस या नो कमेंट में जरूर बताना। गाइस रसलमेनिया है, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care guys.